हम 21 विशताब्दी में परमाणू बम और मिसाइलों के युग में रह रहे हैं दुनिया में सबसे शक्ति शाली मिसाइलों में से कुछ मिसाइल, रूस, चीन, अमरीका और भारत के पास हैं इसमें कोई संदेह नहीं है कि इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइलों प्रोध्योगी की काभविश्य है दुनिया में शांती बनाए रखने के लिए राश्ट्रों ने परमाणू बंग और परमाणू हतियारों को लेकर विभिन संधियों पर हस्ताक्षर किये हैं लेकिन अभी भी दुनिया में बड़ी संख्या में हर साल मिसाइल और परमाणू बंग का उपादन होता है आईए इस विडियो के माध्यम से जानते हैं कि दुनिया की साथ सबसे खतरना मिसाइल कौन से हैं इनकी मार का शमता क्या है और इनकी निर्मान में किन तकनिकों का इस्तमाल किया गया है नमबर एक रूस का आर चातीस सीरीज मिसाइल आर चातीस रूसी इंटर कांटिनेंटल बैलस्डिक मिसाइल और अंतरिक्ष लांच वाहनों की एक श्रंखला है इसका रेंज 16,000 किलोमेटर है इसे शीट युद्ध के दौरान डिजाइन किया गया था इस श्रंखला की मिसाइलों को दुनिया में सबसे शक्ति शाली मिसाइल कहा जाता है आर चातीस का सबसे पहला उपादन सन 19107 में किया गया था और तब से उलेकर अब तक आर चातीस श्रंखला में कई बदलाव किये जा जुके है हम आपको बता दें कि आर चातीस में 10 से अधिक हतियार या वार हेड ले जा सकती है यानि इसको 10 अलग अलग जगह पर टार्गेट किया जा सकता है वास्तव में यह मिसाइल बहुत अधिक वजन ले जा सकती है इस एक मिसाइल से कई स्थानों को लक्षिक किया जा सकता है नाटो ने आर चातीस हतियार को एसस अठार है शेतान के रूप में नामी किया है अरबी में इसे शेतान कहा जाता है और इसकी रेंज सोना हजार किलोमेटर है अमेरिका का LGM 30 मिनिट में LGM 30 मिनिट में दूसरे नंबर पर दुनिया की सबसे शक्ति शाली मिसाइल है प्रमान के भूमी आधारित इंटर कांटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइल है। इसकी रेंज 13,000 किलोमेटर हैं। यह तीन अलग अलग परमानों हतियारों को ले जा सकती है, जो की अलग अलग स्थानों को लक्षिक कर सकते हैं। यह अभी अमरीका में एक मात्र भूमी आधारित इंटर कांटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइल है। नमबर तीन चीन का डॉंग फेंग 41 मिसाइल। डॉंग फेंग 41 परमानों थोस इंधन वाली रोड मोबाइल इंटर कांटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइल है। इसकी रेंज 12,000 से 15,000 किलोमेटर है और दुनिया में कहीं भी हिट्र करने की शमता के साथ दुनिया की सबसे लंबी रेंज की मिसाइल है ये कई पे लोग्स को ले जा सकती है और 25 में केकी शीर्ष गती है नमबर 4 फ्रांस का M51 मिसाइल M51 एक फ्रेंच पंडुबी लॉंच बालिस्टिक मिसाइल है यह मिसाइल फ्रेंच नौसेना द्वारा उपयोग की जाती है और इसे EADS Estrium Space Transportation द्वारा डिजाइन किया गया है इस खतरना मिसाइल की रेंच 10,000 से 11,000 किलोमेटर है और यह फ्रांस को सूपर पावर बना है M51 को पूरी तरह से डूबे हुए पंडुबी द्वारा लॉंच किया जा सकता है और इसमें 8 से 10 वार हेड ले जाने की शमता है इसमें न केवल एक अच्छी रेंज है बल्कि यह स्ट्राइक प्रतरोधे सामरिक हतियार के रूप में भी कार्य कर सकती है नमबर 5 इंग्लेंड का ट्राइटेंट टू ट्राइटेंट टू एक पंडुबी लॉंच बैलिस्डिक मिसाइल है इस मिसाइल को 1990 में परिचालित किया गया था और बाद में अपक्रेड किया गया है इसका उपयोग United Kingdom के Royal ने विद्वारा किया जाता है Trident to 14 Warhead ले जा सकती है इसकी अधिक्तम सीमा अपने हतियारों के भार से निर्धारित होती है और 7800 से 12000 किलोमेटर के बीच बदलती है क्या आप जानते है कि जेरी चो एक बैलिस्डिक मिसाइल का रेक्रम को दिया गया कोड़ नाम है जेरी चो तीम नवीन तम लंबी दूरी की और एक इंटर कांटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइल है इसकी रेंज 2000 से 11500 किलोमेटर है यह मिसाइल लगभग एक टन का पेलोड ले जा सकती है नमबर साथ भारत का अगनी पांच मिसाइल अगनी पांच भारत का स्वदेश निर्मित परमाणू सक्षम इंटर कांटिनेंटल बैलिस्डिक मिसाइल है अगनी पांच अगता का सबसे उननती नाविगेशन सिस्टम वान हेड और इंजिन के संदर्भ में इसमें कई नई प्रोध्यों की किया शामिल है यह तीन चरण की 17 मिटर लंबी और लगभग 50 टन वजनी है यह मिसाइल निर्दिश्ट स्टीता के कुछ मीटर के भीतर लक्ष बिंदू तक पहुंच सकती है क्योंकि इसमें रिंग लेजर गाईरो बेस्ट इनिशल नाविगेशन सिस्टम और सबसे आधुनिक और परफेक्ट माइक्रो नाविगेशन सिस्टम है भारत सरकार ने इसकी रेंज 5000 किलोमिटर बताया है लेकिन दुनिया के कुछ विशेशग्य खास कर चीनी विशेशग्य में दावा करते हैं कि इसके रेंज 8000 किलोमिटर है और भारत सरकार ने जान बुझ कर इसकी रेंज कम बता रही है इसे दुनिया की सबसे सथिक परमाणू मिसाइल माना जाता है को भी दबाना ताकि आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन पहले मिल जाए ती लाइव न्यूज इंडिया प्यूज एडर बुझ कि दूज है उना एमार मिल दाए झाल प्यूँ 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 झाहे प्य़ज़ एपाइ Arnold झाल झाल जाल नात". झाल ढल आल एंवान एंवार. कर दो बढक्षी लिखजा़ फजया लिख नग्षाट बढऄक्षेश का लिखजजब लिखज़ का लिखज़ का लिखजब कर दो लिखज़